Hello viewers, welcome back, कैसे हैं आप सब? आज की इस वीडियो में हम देखेंगे 31 अगट 2020 के लिए कुछ important current affairs शुरू करते हैं पहले point से, पहला point कह रहा है निन में से किस ने Directorate General National Cadet Course DGNCC Mobile Petition App launch किया है तो यह launch किया गया है हमाई रचा मंतरी राजनास सिंग जी के द्वारा रचा मंतरी राजनास सिंग जी ने Directorate General National Cadet Course Mobile Petition App launch किया यह Mobile Petition App का उद्देश एंसेसी केड़ेटों को एक platform पर समस्त प्रिसिचन सामगरी उपलद कराना है इस एप को एक प्रेशन विकल्प शामिल करने के द्वारा परस पर संभाग मुलक बनाया गया है इस विकल्प का उप्योग करने के द्वारा कोई भी कैड़ेट प्रिसिचन स्लेवर्स के बारे में प्रेशन पूच सकता है और उस प्रेशन का उत्तर योग इंस्ट्रक्टरों के एक पैनल के द्वारा दिया जाएगा इसके बाद अगली नियूस कह रही है यहाली में विश्व के सबसे बड़े और सबसे तीज हाइब्रिट क्वांटम कंप्यूटर के निर्माण हे दू आयाइटी एल्मिनाई परशद ने किस देश के साथ समझाता किया है यह समझाता किया गया है रश्या के साथ में पूरी नियूस कहा कह रही है कि भारत के प्रद्योकी प्रसंस्थान के पूरुच चात्रों ने आत्मि निर्बर भारत के उद्देश से गुरूसी राजी के स्वामित वाली कम्पनियों रोसाफ्ट और लोमोनोसो मासको स्टेड यूनिवर्सिटी के साथ भारत में दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे तेज hybrid quantum computer बनाने के लिए एक समझोते पर हस्ताचर किये हैं जिसे MOU के MOU भी कहते हैं यह समझोता रशिया से IIT के पूर चात्रों के लिए में पूर प्रद्योगियों को प्राप्त करने और इस्थानांत्रित करने का लक्ष है इसके बाद अगली न्यूस कह रही है अंतरास्ट्री बुकर पुरुसकार 2020 जीतने वाले सबसे यूआ लेखक का नाम बताईए तो सबसे यूआ लेखक है मेरिके लुकास रिजने वेल्ड और इने बुकर पुरुसकार 2020 जीतने वाली सबसे कम उनके लेखक बन गई है इन्होंने उनके पहले उपन्याज दा डिस्क मोट ऑफ इवनिंग के लिए अंतरास्टी बुकर पुरुसकार 2020 जीता है या एक डच लेखका है और इन्होंने इसे डच भाशा में लिखा है इसका अन्वाद डच से इंग्लिश में मिशेल हचिसन ने किया है इस पुरुसकार के तहट 66,000 डॉलर का 66,000 डॉलर का नगत पुरुसकार दोनों को बराबर पहचान देने के लिए लेखक और अन्वादक के भी समान रूप से विभाजित किया जाएगा इसके बाद अगली नियूस कह रही है रास्टी E-Governance Division, NEGD और CSC Common Service Center E-Governance Services India Limited ने नागरिकों को कौन सा एप उपलब्द कराने हैं तो समझाता किया है तो यह अप्लिकेशन का नाम है उमंग उमंग अप्लिकेशन जो है रास्टी E-Governance Division और CSC E-Governance Services India Limited के बीच 3.75 लाख CSCS के नेटवर्क के माध्यम से नागरिकों को उमंग एप पर सेवाएं उपलब्द कराने के लिए एक समझाता ग्यापन पर हस्ताचर किये गए CSC Operators Gramming इस तरके उद्यमी VLE उमंग एप के माध्यम से नागरिकों को 140 विभागों की E-Governance सेवाओं का लाब उठाने के लिए नागरिकों को सक्षम बनाएंगे इससे उन नागरिकों को लाब मिलेगा जिनके पास या तो स्मार्टफोन नहीं है या वह स्वयम एप आधारिती सेवाओं तक पहुँचने में समर्थ नहीं है इसके बाद अगली नियूज हमारी कह रही है केंद्री सड़क मंत्री श्री नितिन गटकरी ने किस राजजी के लिए 45 राजमार्ट परियोजनाओं का उगाटन और शिलान्यास किया तो यह 25 अगस्त को शिलान्यास किया गया है मानिय निदिन गटकरी जी के द्वारा और यह 11,427 क्रोन की लागत से लगबग 1361 किलोमीटर लंबी कुल 45 सड़क परियोजनाओं का शिलान्यास है इससे पिछड़े छेत्रों सहिद पूरे मदर प्रदेश के विकास में मदर मिलेगी अगले निवस हमारी कह रही है किस बैंग ने भारत के युवाओं के लिए लिबर्टी सेविंग्स अकाउंट शिवा का सुरुवात किया है यह शिवा को शुरुवात की गई है एक्सिस बैंक के दौरा एक्सिस बैंक ने भारत के युवाओं के लिए लिबर्टी सेविंग्स अकाउंट शिवा की शुरुवात की है या युआओं और डिजिटल इच्छोग भारतियों की बदलती जीवनशैली की जरूरतों को पूरा करने के लिए शुरू किया गया है या प्रतिवर्ष 20,000 रुपए के अस्पताल नगत बीमा कवर को प्रदान करता है जो COVID-19 के तहट किये गए अस्पताल के खर्चों को कवर करेगा हमारी को कवर करने के लिए अपनी तरह का पहला बचत खाता है या खाता 35 वर्ष से कम आयूके श्रमिक वर्ग की जीवनशैली की आवशक्ताओं को पूरा करने के लक्ष के शाथ सुरू किया गया है साथ ही साथ Liberty Savings Account के विशेशता हैं अगर हम बात करें तो ये Minimum Balance या गराकों को प्रतिमा 25,000 रुपए का नियुनतम बैलेंस बनाया रखने या Liberty Debit Card या बचत खाते में Net Banking Access Mobile या UPI के माधियन से जीवनशैली की जरूरतों पर हर महिने उतनी ही राशिक खर्च करने की अनमती देता है वाशिक बचत और Lounge Lab या 15,000 रुपए की वाशिक बचत प्रदान करता है या एक वर्ष में चार बार हवाई अड़े के लाउंज की उप्योंग की सुधा भी प्रदान करता है कैश बेक और गिफ्ट वाउचर भी इसमें दिये जाते हैं जिसमें या Food, Entertainment, Shopping और Travel और गिफ्ट वाउचर आधी पर डेबिट कार्ड पर 5% का कैश बेक भी देगा तो सबसे इंपोर्टन इसका यही है कि 20,000 रुपए का अस्पताल का इंशोरेंस कवर मिलेगा इसके बाद अगली नियूस कह रही है भारत की पांचवी आभासी ब्रिक्स उद्योग मंतरी बैठक का संबोधन निम्ण में से किस ने किया तो यह इस बैठक का संबोधन किया है शोंप्रकाश जी ने कृतिम बुद्धिमत्ता और 5G सहित कई छेतरों में सहियोग को बढ़ावा देने के तरीकों पर चर्चा के लिए ब्रिक्स याद रखेगा BRICS जिसमें B से ब्राजील, R से रशिया, I से इंडिया, C से चाइना और S से साउथ अफरीका इन पांच देशों का संगठन है और इनी देशों के उद्योग मंत्रियों की पांचवी आभासी बैठक आयोजित की गई थी भारत से इसे केंद्री वाडिज और उद्योग राजी मंत्री स्री सोंप्रकाश जी ने संबोधित किया ब्रिक्स देशों के बीच कृतिम बुद्धि मत्ता 5G और उद्योगिक इंटरनेट जैसे छेत्रों में सहयोग बढ़ाने के तरीकों पर चर्चा की गई नई और द्योगिक क्रांती पर ब्रिक्स भागेदारी के क्रियानमेन को शुरू करने के लिए बैठक ने एक संयुक्त गोशना को भी अपनाया है इसके बाद अगली ने उस कह रही है प्रिसिद कोच वासुदेव जगननात परांजपे या इनी को वासुप परांजपे भी कहा जाता है इन पर लिखी गई पुस्तक क्रिकेट ड्रोन का किस तेथी को विमोचन किया जाएगा तिया विमोचन किया जाएगा दो सितमबर दो जार बीस को वासु परांजपे जी पर लिखी गई पुस्तक क्रिकेट ड्रोन का 2 सितमबर 2020 को भी मोचन किया जाएगा या पुस्तक इनके बेटे और वर्तमान रास्ट्री चैन करता जतिन परांजपे के साथ मिलकर क्रिकेट पत्रकार आनंद वासु द्वारा लिखी गई है तो याद रखिये गए इनके बेटे और आनंद वासु जी के द्वारा लिखी गई है और इसे पेंग्विन द्वारा प्रकाशित किया जा रहा है इसके बाद अगली न्यूज हमारी कह रही है लाइफटाइम केटेगरी में द्रोनाचार अवार्ड से सम्मानित होने से एक दिन पहले ही किस एटलेटिक्स कोच का 79 एर्ज की एज में दिल का दौरा पढ़ने से निधन हो गया तो यहां निधन हुआ है पुर्षोतम रायजी का पुर्षोतम रायजी को अवार्ड मिलना था लाइफटाइम केटेगरी में द्रोनाचार अवार्ड और इनको अवार्ड मिलने से एक दिन पहले ही इनका निधन हो गया इसके बाद अगली निउस कह रही है किसने अपने सेवा निरत कर्मियों को पेंशन देने के लिए एक अप्लिकेशन को लाँच किया है तो यह लाँच किया गया है CISF के द्वारा CISF यानि केंडरी और द्योगिक सुरच्छा बल ने अपने सेवा निरत कर्मियों को पेंशन देने के लिए एक अप्लिकेशन लाँच किया है CISF के प्रवक्ता ने कहा या एब वेब और अंड्रोइट प्रेटफॉर्म पर उपलग रहेगा इसमें पेंशन भोगियों को अपने डाटा तक पहुँचने की सुविदा मिलेगी इस एब में पेंशन भोगियों को नजदी की CISF यूनिट में होने वाले महदपून कर्क्रमों का निवंतरण भी भेजा जाएगा उन्होंने यह भी बताया कि इस CISF में फिलहाग 36,000 पेंशन भोगी हैं उन्होंने कहा कि एपल फोन के लिए इसका iOS वर्जन जल्दी ही तयार किया जाएगा तो यह थे आज की करेंट अफेर्स और इसके बाद आज कौन सा डी मनाया जाता है आज ही के दिन सन 1957 को मलेशिया आजाद डिकलियर किया गया था और तबसे प्रतिवर्ष मलेशिया का इंडिपेंडेंस दे 31 अगस्त को मनाया जाता है याद रखिएगा इंडिया 1947 को और मलेशिया 1957 को तो यह थे आज की आपके सारे important current affairs मिलते हैं कुछ नए current affairs के साथ कल की वीडियो में till then take care and thanks for watching